हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आप C S C वैली और कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हो तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसे कि आपको लोगों को पता होगा है कि यू सी एल का जो काम है वो बंद हो गया है। यू सी एल के जो रजिस्ट्रेशन है वो अब नहीं हो रहे हैं। तो इसमें वी एल ई भाई को घबराने की बात नहीं है, क्योंकि उनके लिए आधार का काम जितने सही C S C V L E भाई हैं उन्हें सबको आधार का काम मिलेगा और उनके लिए एप्लीकेशन तैयार की जा रही है सी एस सी द्वारा, जिसमें आप आधार और मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं और स्टैटिक I D का भी कोई ऐसा झाड़ नहीं रहेगा कि आपको स्टैटिक I D चाहिए। तो दोस्तों इसके लिए तो कुछ सी एस सी द्वारा शर्तें रखी गई हैं। अगर दोस्तों अगर आपने dak mitra portal पे अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप वहां जाके आप dak mitra portal पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। डाक मित्र रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप अपने गूगल क्रोम पे आने के बाद C S C Dak Mitra portal type कर लेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ आपके सामने ये साइट खुल गई है dak mitra portal की, welcome to C S C Dak Mitra portal. अब इसमें आपको क्या करना है, कंटिन्यू विथ कनेक्ट। अब ये आपका जो है वो खुल गया। मेरा ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हुआ है dak mitra portal में तो मेरा डायरेक्ट खुल गया। अगर आप जैसे ही वहाँ करेंगे तो आपको I D password ज़रूर मांगेगा। अब ये देखिए यहाँ मैंने कुछ अभी बुक नहीं किया है और ये सारे ऐसे पोर्टल पे आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन अपना कर लेंगे तो आपको आधार का काम मिल सकता है। इसके लिए आपको बच्चों के आधार बनाने के लिए एक एप्लीकेशन तैयार की जा रही है, जिसमें आप बच्चों के आधार बना लेंगे और उनके मोबाइल नंबर अपडेट कर लेंगे। वैसे बच्चों के आधार भी अभी बहुत बाकी हैं, तो ये भी काम मिल जाएगा तो बहुत बढ़िया होगा। और इसकी अभी कोई डेट फिक्स नहीं हुई है, मगर फिर भी बहुत जल्द ये मिल जाएगा। और इसकी जो जानकारी है दिनेश त्यागी सर ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए दी है। ये पोस्ट ट्विटर अकाउंट पे की गई थी। C S C dak mitra parcel booking सेवाओं के क्या करें क्या ना करें। अब आपको क्या करना है, इसमें ये देखिए कि हमने जो डाक पोर्टल वाले पे रजिस्ट्रेशन करा है, अब उनकी अगर हम बुकिंग करेंगे पार्सल की तो उसमें क्या क्या हमें देखना है और क्या क्या नहीं देखना है। तो इसमें देखिए C S C V L E की सुविधा विवरण और कोड सावधानी से चुनना होगा, क्योंकि इसे बाद में नहीं बदला जाएगा। अब आप जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको ये देखना है कि आपके जो पास जो नज़दीकी डाकखाना है वो देख लेना, उसका पिन कोड बिल्कुल सही डालना, ना तो आपका रजिस्ट्रेशन बेकार हो जाएगा, हो सकता है आगे दिक्कत हो जाए, नहीं कर पाए। क्या बुक करना और क्या नहीं करना है। C S C V L E को कांच, बैटरी, लैपटॉप, सेल फोन जैसी किसी भी नाजुक वस्तु को बुक करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये महंगी वस्तुएं हैं और डाकघर द्वारा नहीं किया जाता है। तो आप ये समझ लीजिए कि इस टाइप की आपको कोई भी ऐसी जो भी कांच वगैरह की जो वस्तु जो टूट जाती है तो उनका आपको कोई भी बुकिंग नहीं करना है। ये दूसरा देखते हैं, यदि C S C V L E ने पहले बी ओ को अपने डिफ़ॉल्ट सुविधा विवरण के रूप में चुना हो तो वे अपना पार्सल जमा करने के लिए निकटतम एस ओ के पास जाएंगे।
अब इधर C S C V L E को किसी भी बुक किए गए पार्सल के गलत आयाम या व्यंजन का उल्लेख नहीं करना चाहिए। C S C V L E भाइयों, इसे बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लेना, इसमें क्या क्या शर्तें हैं और ये आपके लिए ही है, है कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, जिससे अगर आप गलत कोई बुकिंग कर लेंगे तो आपको ही नुकसान होगा। C S C V L E को डाकघर में जमा करने से पहले रसीद का प्रिंट तैयार करना होगा और पार्सल पर पोस्ट करना होगा। जो भी आप बुकिंग करेंगे तो उसका आप प्रिंट निकालने के बाद आप अपने पार्सल पे एक एक चिट उस एक एक प्रिंट उस पर चिपका दें और एक लिस्ट आप डाकखाने में लेके जाएंगे, वहाँ के आप क्वांटिटी कराएंगे। अब इधर देखिए, C S C V L E को पार्सल बुक करते समय प्रेषक और रिसीवर की कोई गलत झूठी जानकारी नहीं डालनी चाहिए। अब C S C V L E को किसी भी तरह के जुर्माना से बचने के लिए बुकिंग के उसी दिन पार्सल जमा करना होगा। आपको पार्सल लेट नहीं करना है, जिस दिन आप बुक करेंगे उसी दिन आपको पार्सल को डाकघर में आप जमा कर आइए। वी एल ई को किलोग्राम में पार्सल वजन का उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है। स्पीड पोस्ट पार्सल पैंतीस किलोग्राम से अधिक नहीं होता है। स्पीड पोस्ट पार्सल पैंतीस किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए और पंजीकृत पार्सल बीस किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। वी एल ई को सुविधा विवरण चुनते समय B O D V C R का चयन करने की आवश्यकता नहीं है। यदि रिसीवर नंबर उपलब्ध नहीं है तो वी एल ई प्रेषक को वैकल्पिक नंबर डाल सकता है। मोबाइल नंबर को लगातार दोहराया नहीं जा सकता है। तो दोस्तों इसमें आपको जो है इसमें जानकारी दे दी है कि आपको क्या करना चाहिए और क्या क्या नहीं करना चाहिए। अब जो आपका जो आधार का काम है, जब तक आप डाक मित्र पोर्टल पर रजिस्टर नहीं होंगे तब तक आपको डाक मित्र का काम नहीं, उसका आधार का काम नहीं मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये रजिस्ट्रेशन करना है। आधार जो है आपको बड़ों का नया नहीं मिलेगा, बच्चों का नया बनाने को मिल जाएगा। बताया जा रहा है कि आधार का जो है वो काम डाक मित्र के ही जरिए मिलेगा और उसके लिए एप्लीकेशन तैयार की जा रही है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।